तो आज के वीडियो होने वाला है हाइट इंक्रीज के उपर हाइट कैसे बढ़ा है जिन भी भाईयों की हाइट नहीं बढ़ लिए जो परिशान है कि हमारी हाइट नहीं बढ़ लिए तो उनको मैं आज कुछ ऐसी बेस्ट एक्साइज बता हूँ जिसको अगर आप रोज जो हम पहले एक्साइज करेंगे उससे कहते हैं ताडासन उसमें करना क्या होता है आपको देखे सीरे खड़े हो जाना है आपको दोनों हाथ दोगों लेके सीदे उपर तक स्ट्रेच करना है इस तरीके से अपने पंजों को भी उठाना है देखिए नीचे की तरफ यह आप होल्ड करना है 30-2 इसी पोजिशन में आपको होड करना है ऑप फिर आपको कर लेरा hippie हैसे और कर सकते हैं गर आप पैसे चलते हैं तो यह आपको और पाइदा देगा अब जो हम दूसरे एक्साइज करेंगे वह गया आपके हाई नी परफॉर्म कैसे जैसे आप दौनते हैं सिंपल उसी तरीके से आपको यह परफॉर्म करने इस तरीके से लिए अगर आप इसको रोज करते हैं तो आप इसके रोजाना यह सकते हैं और तीर यह करने हैं क्या करना को किसी जगे लटकना है आपको होल्ड करना है मैक्सिम जित्ती देट अब कर सके हैं इसके भी आपको रोजाना तीन से चार सेट फॉलो करने है और मैक्सिमम होल्ड करना है जितनी देर तक आप लटक सकते हैं उत्ती देर तक आपको लटकना है जो हमारी फोर्थ एक्साइज होने वाली है अगर आपको अपने बॉड़ी को फ्लेक्सवल नहीं है आपकी हाइट नहीं बढ़ सकती तो बॉड़ी को फ्लेक्सवल बनाना जरूरी है अगर आपको अपनी हाइट बढ़ानी है तो उसके लिए हम लगाएंगे हनुमान डंड हनुमान डंड कैसे करते हैं वह आज मैं आपको आपको इस पोजिशन में आ जाना है सबसे असान तरीका उता हूं ह पिर ऐसे ही सेकिंड पैर को हमने ऐसे रखना है और इस तरीके से यह सैट परफॉर्म करना है यह हो गया सबसे असान तरीका इसको परफॉर्म करने का बेस्ट एक्साइज है अब आप अपने बॉड़ी गो फ्लेक्सिवल बनाना चाहते है तो आप इससे शुरुआत कर सकते है आप जैसे ऐसे यह लगाते रहेंगे आप उधने ही परफेक्ट होते रहेंगे अब जो हम नेस्ट एक्साइज परफॉर्म करेंगे यानिकि फिप्ट एक्साइज होने वाली होगी हमारी राम मूर्ति डंड तो यह आपके बॉड़ी को लेक्सिल बनाता है साथ में आपक पोजिशन में वापिस इस तरीके से आपको यह सेट परफॉर्म करना है यह एक्साइज परफॉर्म करना है इसी तरीके से अगर आप यह नहीं कर बात है आप बिगनर है तो आपको सबसे असान तरीका मताओं इसको परफॉर्म करने का आपको इस पोजिशन में आना है चैस यह था असान वेरियेशन अगर आप परफॉर्म नहीं कर पाते हैं तो आप यह वेरियेशन लगा सकते हैं आप जैसे ऐसे प्रैक्टिस करेंगे आप परफेक्ट होते जाएंगे अब हम आते हैं अपनी लास्ट एक्साइज की तरफ देखिए इसका मीजे नाम तो नहीं पता अगर आप इसको पहचान जाए तो आप नीचे कमेंट जरूर कर लें तो हमें क्या करना है सिंपल इस पोजिशन में आपको बैट जाना है देखिए इस तरीके से आपको बैटना है और इस दोनों हातों से पीछे स्ट्रेच करना है एक आर्च वनाना है अपनी बैक में इस आपको स्ट्रेच करना है फोल्ड करना है जितनी देर तक आप फोल्ड कर मिले आपको इस तरीके से होल्ड करना है फिर रिलेक्स होना है फिर आपको सेम पोजिशन है इस तरीके से आपको होल्ड करना है दुबारा से फिर आपको रिलेक्स करना है यह थे कुछ मेरी बैस्ट जो मैंने आपको बताई है हाइक को तेजी से ग्रू करने में आपकी हेल्प करेंगी अगर आप इसको रोजानव फॉलो करते हैं अगर आप और वीडियो देखना चाहता है हाइट किसके उपर तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाए या फिर अनुलोम विलोम मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए